आज आफ इंटीग्रेशिन के इस लेक्षर में कुछ और टाइप्स करेंगे सब्सीशन से रिलेटिड होंगे इस वें में सब्सीश्ट करेंगे और कैसे करेंगे उसके लिए आपको देखना है कौन सी टाइप वाइस में करते क्या है सब से वालां एक फिस सब्सक्राइब डिएये इस इस इन रहे हैं इस प्लस एक टाइर पेशन इंड गोशन आता है इसको में इस स्केर प्लस निया इस पेशन पहने क्या जो भी ठर्म वोगी इसके रूट निया उसको आपने पूट करदें, पूट स्केरूप लिए रिकर दू वाई, कुछ भी होगा, इस ताइट के वर्शन में हमेशे आपने ऐसे करदें, तो यहाँ पी क्या है स्केरूप लिए यहाँ स्केरूप लिए यहाँ स्केरूप लिए यहाँ स्केरूप लिए यहाँ स्केरू में और इसकोडेट ध करेंगे तो उसकों था करेंगे और namagya दिक्ष को यज़ Greens नियों में ठेट आर्शंफ सकते हिए एक्सकिल कि इच अधिन की कि हिशन को आगा है श्र। इसकी वैल्यू कीतनी आईगी। यहाँ से आप X नहीं कहा सकते हों. X is equal to Y square minus 2, यहाँ आप X की वैल्यू कोट कर दो Y square minus 2, और minus 1 अल्रडी है, Square top X plus 2 value Y और BX की value add 2Y default, अभम इस पांतर मल्टिप्लाई करते हैं, तब कह अभूस क्या आएगा, 2Y square है बार, अंदरहब-2-1-3 और मुल्टिप्लाई किया मिनस-6-y² दीवर तो यह आगा अब दोनों कहोंगर हमें इंटीग्रेट करियां सिंपल सा है 2 is a constant term और y की y की रिस्पेक्ट में होरी है y की कार्फ 4 है तो y की कार्फ 5 ओबर 5 minus 6 और y² है तो y3 ओबर 3 प्लस constant of integration और y की वैली जो है आपके पास उसको सबसीविल कर सकते हैं तो क्या आपके पास 2 और 5 y की वैली कितने है उसके रूट आफ एक्स प्लस 2 तो सके रूट का मतलब है 1 by 2 तो 5 by 2 लिएक सकते हैं और minus डिवाट किया तो 2 आगया और x प्लस 2 की पावर प्लस इस टाइप में जब क्वेशन आता है linear इंटूस के रूट लिए तो आप इस टाइप के को हमेशा ही ऐसे करने आपके तब आपके तो आपके अब सब्सक्राइब करते हैं तो आप तो थोड़ा साब ध्यान से देखो तो आप देखोंगे कि हम इसकी डिफ्रेंशीशेशन करने तो यह आया रहा है और इसकी डिफ्रेंश इंट ईसको डिरेक्ली फॉरमॉला नी लगा सकते हैं अगर डिरेक्ली 580 रिख सकते X की क्या आएगी एकी पावर माइनस X इंटू माइनस लगिया आपके बास अब मैंने पहले बता है कि D X मैंने सीधा यहां पी लगा रही है और D Y तो आपको पता है कि यहां के और यहां रही है यहां के बास तो 1 अब फॉंक्षन की लिवा से लोग य प्लस सी अब लॉग आपको चीज है जब आपको डिरेक्टली बता हुता है कि यहां तो आपको लिखवाया और फॉल्म देहां आपको लगते हैं यह कैसे कर लिए यहां प्यूंग किया में आपको यह पूंग ना बताएं इंटीग्रेशन बताना है कि कौन सा फॉर्मला आपने इसकी दोनों मियांसर सेम ही है कोई चेंज नहीं लेकिन यह मैंने सबस्यूट करके गया और यह मैंने डिरेक्टी फॉर्मॉला एपलाई गया लेकिन फॉर्मॉला कौन से बताया आपको तब लिखा में है तो मैं दोनों त्रीकों से आपको कर सकते है और अब इस थर्ड को देखो तो कॉस्यूट करना है तो उसकी डिफ्रेंशिशन कर रहा है तो क्या होंगे पास इसकी डिफ्रेंशिशन क्यों अगर मैं करूं क्योंकि इसकी क्या है वारा से यह सब्सक्राइब करना अब यहां पे थो ठीब ऐसे अब यहां पे थोड़ा सब्सक्राइब करना है जो चीज पूट के यह आपने इसकी स्केरिंग करना है कि साइन प्लॉस का उस्किल डू मुझां पॉपन कडिकर उपन करें की ज़से के प्लॉस बीएगिल फ्लस तू मीच एकल डू क्या अब क्या कि अब साइन के प्लॉस प्लास की वेलवी वहां पते हैं प्लास के प्लास के लाइक वाइट है और रहा हैं प्लॉस्च धार मंल्या उपार क्या रहा दा वाइस बीचे आ रहा है कंछ आगा रहा है और 1 over function की 1 over y की integration प्यारते हैं log of y और y की value of end में substitute जरूर करने हैं तो that is क्या आप यह अपर sin x plus cos x plus तो इस साइप में जो question आता है तो उसकी integration आप इस तरह से evaluate कर दो अब इस question को ध्यान से लेखो कि आप यह भी exponential कहा था और second one भी exponential कहा था इसमें तो denominator को put किया तो numerator की differentiation डाल प्ली आगे थी लेकिन यहां पर ऐसा कुछ नहीं है कि अगर मैं denominator को put करूँ तो numerator की differentiation पूरी आएगी ऐसा नहीं हो रहे तो हम किस type की question में क्या करें तो थोड़ा सामी क्या करना पड़ेगा चेंज करना पड़े हैं आपने क्या करना हैं डिवाइडिंग न्यूमेटर एंड दिनोमेटर वाइल एक्स तो मैंने न्यूमेटर और डिनोमेटर को किए की द्वार एक्स ड्याटि करदा है तो दिखिणा क्या आएगा एकी पावर तू एक्स इसको एक्स इड्यकर ईक्स डिट cocoa सीन अब जल शूपर ने गवाहिए इसका एकी पावर एक्स बचेगा और यामदे एकी पावर माइनस एक तो यह इन्य क्वेशन है अब बिलुकुल सेटिंग क्वेशन की तरह बनगे ज्यान सुदिए को इस क्वेशन में और सेटिंग क्वेशन में कोई चेंज नहीं है वो डिरेक्टिली इस फॉर्म में दिया लिए यह वाला वोशन डिरेक्टिली नहीं दिया तो इस फॉर्मूली बनाया आया वोशन को तो पास आगे वरसी करना है सब्सीट कर्दों भी कर सकते हो डिरेक्टिली फॉर्मूला भीनेवा सकते हो आप दिख सकते हो f-x over f of x dx क्या अच्पर फोग आप लोग आप एक्स f of x क्या चीज़ है e की पावर x प्लस e की पावर मैस और f-x क्या आएगा e की पावर x minus e की पावर minus x क्यों इसकी डिफ्रेंशिशन ही करोगे तो यह आगे तो वही चीज़ आगे है ना पर काम फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं क्या आगेगा log of f of x that is binometer तो इसकी अगे डि इंडिएशन करो लिए तरह से आगे हैं विल्कुल second question की तरह है लेकिन दोने question में लिखने में थूड़ा सा परक है तो हमने इसको कैसे modify करके इस form में लाना है वह आपने नियाना है और इस question को ध्यान से लेगो sin2x over a square sin2x plus b square cos2x अगर मैं पूरे डिवामेटर को पुट कर दो आपको differentiation अच्छे से आती है और formula अच्छे से आती है तो आपको देखती ही पता चल जाएगा कि यह आएगा इस की put कर रहा हूं कि यहां साइन स्क्रेट की अब differentiation करों तो हमको पते ही क्या अच्छे स्क्रेट कांसेंट है 2sinx into cosx i plus b square अब cosx की करों आपको क्या है तो क्या है लाग 2cosx into minus sinx और equal to क्या आएगा dy upon dx complete करों अब यह चीजह हमें पते है formula बनाती है क्या होता है 2sinx cosx क्या आता है sin2x तो h square sin2x आता है और यह minus लेड़ो तो minus b square बनेगा और वहाँ पर भी formula क्या बनाता है 2sinx cosx that is sin2x dy upon dx अब दोनों में common क्या आ रहा है sin2x क्या बनाता है तो क्या आ रहा है a square minus b square dx को इदर लेगा दीव अब हमें numerator में है क्या आपके पास जो numerator में है सिर्फ वो चीज़ देने ही हमने तो मारे पास numerator में है यह चीज़ यह देखो numerator में है क्या सिर्फ यह आता है sin2x dx तो इसके लावर आगे दी वाई होगा a square minus b square अब सब्सिट्ट करेंगे हम यह आपके dy वाई होगा a square minus b square और ओबर क्या आगया y और यह constant term है वो integration से बाहर आगी ताब क्या आगया अब हमें पता है क्वान ओबर y वन ओबर function की इंडियेशन क्या आती है that is a square minus b square log of y plus अब y की value है तो इसको original form में put कर दो आप log of y कितना आएगा यह put किया हमें a square sin square x plus b square cos square x plus वह इस type के questions को आप किस तरह से deal करते हों integration में सबसे important चीज है कि आप questions किस type का कैसे deal करते हो जब भी आप पूरी integration में question आएगा तो वह टाइल नहीं लिखी होगी वहाँ पे ही इस type का question है तो आप ऐसे को वहाँ में integration का question होगा वह आपको खुद identify करना पड़ेगा किस type का question है और इसको हम deal कैसे करेंगे अभी हम जब questions करते हैं तो आपको बहुत easy लग रहा होगा कि हम बहुत मैसे question करें यह तो बहुत easy सा question है लेकिन जब आपको question सिर्फ integration का दिया जाएगा जब सारी integration आप पड़ चुके होंगे तो आपको यह दिक्कत आती है कौन सी type का है इसको हम कैसे deal करेंगे तो बहुत type सी question है हमारे पास और उनको different 3 के से deal करते हैं question को तभी वो question integration का specificity निकलता है अधरबड़ेज आपको integration का question ही निकलता होगे उसके लिए यह दो तीन चीज़ों मास्की होना बड़ी जूरी आपके एक differentiation बहुत अच्छे से आने चाहिए दूसरा geometry के formula बहुत अच्छे से आने चाहिए तीसरा integration के formula भी बहुत अच्छे से आपको आने चाहिए तब आप integration का question चोटे से चोटा या बड़े से बड़ा करपा होगे अब next question उसको देखते हैं और आपके निगर question है लास्ट वर्शन है last question 6 question cost 2x over cos x plus sin x अब इसको भी आप पड़े ध्यान से देखोगे question बहुत simple सा है लेकिन आप directly तो करने को होगे अब सबसीशन है तो कुछ करना पड़ेगा आपको सबसीट करना पड़ेगा अब मैं directly substitute को होगे तब भी आपको problem होगी क्या put करना आपने तो आप क्या करोगे आपन कर दो और तू साइन ने कोज है क्या होता है साइन तू ने बोला कि फिर नवटे के formula बहुत important है formula बढ़ रहा है तो हमें use करते है अब आपके इसी लगर आए कि इसकी differentiation उपर आया है साइन तू एक्स की कॉस्ट तू एक्स होगे लेकिन अब बाखी चीज को change करके हम लेकिन पुट साइन 2x या 1 प्लस साइन 2x को पूरा पूट कर सकते हैं 1 प्लस साइन 2x इकल तू y साइन 2x को पूट गर कोई problem नहीं तो क्या है आपके वास 1 की 0 और साइन की क्या आएगे कॉस्ट 2x और 2x की क्या होगे 2 इंटू dx इकल तू dy लेकिन आपको चाहिए क्या से रिफ कॉस्ट 2x तो मैंने क्यों को गुस्ट जब लेगे अब सिंपल साइन की उपर क्या वान गया dy ओवर 2 और 1 प्लस साइन 2x की वैली कितनी है इसकी इंटिएशन की तो सिंपल सी इंटिएशन आएगी लॉग वाई ब्लस से अब वाई की वैली आप सब्स्ट करदो यहां पर वाई वैली है नहीं है हमने फुट के लिए 1 प्लस साइन 2x प्लस सी इस यह कम्क्रीट इंटिएशन ही होगी है तो इसको के आपने करने हैं तो इसको सिंपलिपाइब करने तो इसे ही सौल्व होगा पूरी इनामेटर को पुट किया नहीं यह तब भी ऐसे ही होगा यूगि डिफ्रेंशेशन उसकी कॉस्ट 2x की पॉर्म में आएग तो इसकर आपने इसको सिंप्लिपाइब करने हैं तो आज के लिए आपके लिए इतना ही काफी है जिस पॉर्मूलास पर आपको इतना ही काम होगा तो आपको उतनी ही तफ लगेगी की इतना ही काफी है तब देट य था आपका र में बन्यच्त अ काफी अदस ऐसे मलच